नमस्कार साथियों, मेरा नाम शिल्पा है और मैं आप सभी का Apna Professor एप्लीकेशन पर स्वागत करती हूँ। आप सभी के मन में सवाल रहते हैं कि हम UGC NET की तैयारी कैसे करें, कैसे PHYCHOLOGY में जो टॉपिक्स हैं उनको कैसे पढ़ें, और इसके साथ साथ पीएचडी अगर हम कर रहे हैं तो पीएचडी में रिसर्चेस कैसे करें, उनको कहाँ से ढूंढें, उसके टॉपिक्स किस तरीके के होने चाहिए। तो इन सभी समस्याओं का समाधान आज आपका कर दिया जाएगा, बिल्कुल फाइनल एकदम कर दिया जाएगा, बिल्कुल क्लैरिफाई हो जाएंगे आप। तो मेरे साथियों, आप चाहते हैं कि Preparation पीएचडी की कैसे करें, तो सबसे पहले आपको बता देती हूँ कि पहले के समय पर 2024 से पहले जितने भी पीएचडी के एंट्रेंस एग्जाम होते थे वो अब बंद कर दिए गए हैं। अब आपका जो पीएचडी में एडमिशन होगा वो आपके UGC NET के स्कोर के आधार पर लिया जाएगा। UGC NET में थर्ड नंबर का लेवल आपको चूज करना है अगर आप पीएचडी एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो। तो जब आप फॉर्म फिल करते हैं UGC NET का, तो आपको ध्यान में रखना है उसमें आपको पीएचडी का ऑप्शन जरूर से चूज करना है। अब आपका 2024 के बाद कहीं भी पीएचडी का एंट्रेंस एग्जाम नहीं लिया जाएगा। जो आपका UGC NET का स्कोर कार्ड रहेगा, आपने UGC NET में कैसा परफॉर्म किया है, आपके कितने नंबर्स हैं, उनकी आधार पर ही आपका पीएचडी में एडमिशन लिया जाएगा। ये तो बात हो गई क्लियर। अगर आपका नेट का स्कोर अच्छा है तो आप कहीं भी डाउटफुल नहीं है, यानी आपके सारे टॉपिक्स क्लियर हैं, आप कॉन्फिडेंट हैं, तो आपका पीएचडी वाला जो स्कोर है वो क्वालिफाई हो जाएगा। पीएचडी के लिए अलग से स्कोर दिए जाएंगे, जैसे नेट के अलग स्कोर हैं, जेआरएफ के अलग स्कोर है, वैसे ही पीएचडी के लिए अलग से स्कोर निर्धारित किए जाएंगे। अब पीएचडी में टॉपिक कैसे सेलेक्ट करते हैं? जब भी आप पीएचडी कर रहे हैं, आपने एडमिशन ले लिया है, कॉलेज में फीस भी सबमिट करा दी, उसके बाद आपका सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या होता है, अपने लिए एक ऐसा टॉपिक चूज करना जिस पर आप रिसर्च करोगे। पीएचडी में आपको रिसर्च करनी पड़ती है, एक ऐसा टॉपिक चूज करना पड़ता है जिस पर आपको पांच साल वर्क करना है, पूरे पांच साल आपको वर्क करना पड़ता है उसी एक टॉपिक के ऊपर।
तो सबसे पहले तो आपके मन में एक आपके मन में एक सवाल होना चाहिए कि मैं पीएचडी कर रहा हूं, मैं रिसर्च कर रहा हूं या कर रही हूं, तो मैं क्यों कर रही हूं, वाई। जब आप इस वाई का सवाल का जवाब ढूंढ लेंगे तो आपके लिए रिसर्च करना और आसान हो जाएगा। PHYCHOLOGY में बहुत सारे एरियाज हैं जिन पर आप रिसर्च कर सकते हैं। कुछ पुराने एरियाज भी उपलब्ध हैं, कुछ नए एरियाज भी। आप किस एरिया पर रिसर्च करना चाहते हो, आपका इंटरेस्ट किस में है, आपका इंटरेस्ट किस में है, आप क्लिनिकल में जाना चाहते हैं या आप काउंसलिंग में जाना चाहते हैं। अब नए एरियाज भी खुल गए हैं, अप्लाइड PSYCHOLOGY है, हेल्थ PSYCHOLOGY है। उसके अलावा भी आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है, जैसे कि एचआरएम भी है, ऑर्गेनाइजेशन भी है, और अप्लाइड के अंदर भी बहुत सारे टॉपिक है, पॉजिटिव PSYCHOLOGY है, न्यूरो PSYCHOLOGY है। ये सभी क्या है, ये नए एरियाज हैं। इन नए एरियाज पर बहुत सारी नई नई स्टडीज दिन ब दिन होती जा रही है। तो आपको सबसे पहले इंटरेस्ट का एक एरिया चूज करना है। उसके बाद उस एरिया में से आपको क्या करना है, एक टॉपिक चूज करना है, एक ऐसा टॉपिक जिस पर आप वर्क कर सकते हैं, उसके अंदर इतनी पावर होनी चाहिए कि वो पांच साल तक आप उस पर काम कर सकें। उस टॉपिक के बारे में सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कीजिए। गूगल स्कॉलर पर हम जाते हैं, वहां पर उस टॉपिक को डाला जाता है, उस टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी रिसर्चेज हुई है वो सब वहां पर ओपन हो जाती है। इसी प्रकार से आप शोध गंगा पर भी जा सकते हैं, वहां पर जाकर भी आप उस टॉपिक को डालेंगे तो उससे रिलेटेड सारी रिसर्चेज आपके सामने आ जाएंगी। उन सभी रिसर्चेज को पढ़िए, उनमें क्या, कैसे, किस तरीके से स्टडी की गई है उसको एनालाइज कीजिए, कौन-कौन से टूल्स लगाए गए हैं, कैसे स्टेट्स लगाई गई है, कैसा सैंपल लिया गया है, तो वो सब चीजें हमें वहां पर पढ़ने को मिलेगी। जब आप पुरानी रिसर्चेस को पढ़ेंगे, ओल्ड जर्नल्स को पढ़ेंगे, तब आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस होगा। फिर उसके बाद आता है ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। जब आप कोई टॉपिक चूज कर लेते हैं तो वो आपकी पहचान बन जाता है। मान लीजिए कि मेरा टॉपिक है चाइल्ड डेवलपमेंट, अगर मैंने इस टॉपिक पर पीएचडी करी है तो मुझे इस टॉपिक की नॉलेज भी होनी चाहिए। तो अगर मैं इस टॉपिक को अपना पीएचडी टॉपिक बनाना चाहती हूँ तो सबसे पहले तो इसकी बेसिक्स की जानकारी मुझे होनी चाहिए। इस एरिया में क्या-क्या समस्याएं होती है, डेवलपमेंट कैसे होता है, ये मुझे पता होना चाहिए। जब बच्चे का विकास हो रहा है तो उस विकास में उसका Psychological development, social development, physical development, हर एस्पेक्ट्स पर मुझे नजर रखनी होगी। तो इस तरीके से हमें टॉपिक चूज करने में बहुत ज्यादा सावधानी रखनी होती है। Choose a topic और an area that has not been researched, अभी तक उस पर रिसर्च नहीं की गई हो, ऐसा टॉपिक आपको चूज करना होता है। और इसी के साथ-साथ कुछ नया ऐड करना है आपको। आप किसी और की रिसर्च को यूज नहीं करते, वो कहा जाता है प्लेगरिज्म। अगर आपने किसी और की रिसर्च को कॉपी कर लिया है या उसकी रिसर्च को लेकर आपने मॉडिफाई करके खुद की रिसर्च बना दी, तो भी आप ऐसा काम नहीं कर सकते, वो प्लेगरिज्म के अंदर आ जाता है। फिर आप पीएचडी से भी बाहर कर दिए जाओगे अगर आपने ऐसा काम कर लिया है तो। आपको कुछ नया ऐड करना है, नया ऐड करेंगे तो आपकी नॉलेज गेन होगी, आपको कुछ नए एक्सपीरियंसेस होंगे। तो इसलिए आपको हमेशा कहा जाता है कुछ नया लेकर आओ, कुछ नया पढ़ो। जो आप टॉपिक चूज कर रहे हैं उसमें आपकी हेल्प कौन करता है? आपका सुपरवाइजर। जो सुपरवाइजर आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है, वो टीचर आपकी मदद करता है उस टॉपिक को सेलेक्ट करने में और उस पर वर्क करने में। वो ही एक अकेला इंसान है जो आपकी मदद कर सकता है। विदाउट सुपरवाइजर की परमिशन आप कोई कार्य नहीं कर सकते। जो सुपरवाइजर बोलेगा आपको वही काम करना है और उतना ही काम करना है। इसके अलावा आप, आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है। Apna Professor एप्लीकेशन को पूरे एक साल हो चुके हैं। इस एक साल के अवसर पर आप सभी को मिल रहा है 50% का डिस्काउंट। अब तक का सबसे बड़ा, सबसे खतरनाक ऑफर है ये। पेपर वन, पेपर टू या कॉम्बो बैचेस, यानी कि पेपर वन और पेपर टू बोथ, जब आप दोनों पढ़ना चाहते हैं उनके लिए, तो आप इनमें से कोई भी पेपर सेलेक्ट करते हैं तो आपको ऑफर मिल जाएगा। या आप दिसंबर बैच की तैयारी कर रहे हो या फिर आप जून बैच की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये ऑफर मिल जाएंगे। दिसंबर बैच के पेपर वन के लिए सोलह सौ पचास रुपये रहेगी आपकी फीस। दिसंबर और जून बैच के लिए इक्कीस सौ पचास। पेपर टू के लिए दिसंबर बैच यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो पच्चीस सौ रुपये, दिसंबर और जून दोनों पढ़ना चाहते हैं तो चार हजार रुपये। और सबसे अच्छा ऑफर है आपके लिए कि आप दोनों कॉम्बो बैचेस लें। कॉम्बो बैचेस में अगर आप दिसंबर की तैयारी कर रहे हैं तो चार हजार पाँच सौ रुपये आपकी फीस रहेगी।
और अगर आप दिसंबर और जून की तैयारी कर रहे हो तो सबसे अच्छा अब तक का सबसे बेस्ट ऑफर है पाँच हजार पाँच सौ रुपए में दिसंबर और जून दोनों साइकिल्स आपको पढ़ा दी जाएंगी, यानी दिसंबर में भी आप पढ़ेंगे और फिर जून में भी आप पढ़ेंगे, दोनों Preparation आपकी एक साथ हो जाएगी। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो जल्दी जाइए, वरना ऑफर खत्म हो जाएगा, आप ऑफर का लाभ नहीं ले पाओगे। ओनली सेकेंड ऑफ अक्टूबर को ही ये ऑफर चालू रहेगा, उसके बाद ये ऑफर समाप्त हो जाएगा। तो जल्दी जाइए और एनरोल कर लीजिए। Thank you for your patience, आपने मुझे बहुत अच्छे से सुना। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like and share with your friends and family. आप अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर कर सकते हैं, या आपका कोई फैमिली मेंबर UGC NET की तैयारी करना चाहता है तो भी वो सब्सक्रिप्शन ले सकता है। Thank you so much friends, bye bye, take.